हेलो किसान साथियों, indiantechnicalfarming चैनल में आज एक बार फिर से आपका स्वागत है, जहां पर बात होती है केवल और केवल किसान की। मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है।
Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang.
मेरे इस यूट्यूब चैनल का नाम indiantechnicalfarming है और आज मैं खेती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूं। और इस वीडियो में आज मैं आपको सरसों की वैज्ञानिक खेती के बारे में, सरसों की बुआई से लेकर कटाई तक ए टू जेड जानकारी पूरी इस वीडियो में मिलने वाली है। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको खेती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो। अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, कमेंट व चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि अन्य किसानों को खेती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। खेत का चुनाव। सबसे पहले हम खेती के लिए खेत का चुनाव करते हैं। नंबर दो, मिट्टी की जांच। सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवा लें, जिससे हमें यह पता चल जाता है कि मिट्टी में किन किन पोषक तत्वों की कमी है और खेत की मिट्टी किन किन फसलों के लिए उपयुक्त है और इस मिट्टी में कौन कौन सी फसलें उगाई जा सकती है, जैसे गेहूं, सरसों, कपास, बाजरा, मूंगफली। मिट्टी की जांच से हमें यह पता चल जाता है कि इसका पीएच मान कितना है। अगर पीएच मान छः से सात के बीच है तो इसमें सभी फसलें उगाई जा सकती है। अगर इसमें नमक की मात्रा जीरो पॉइंट आठ से कम है तो इसमें सभी प्रकार की फसलें उगाई जा। अगर इसमें नमक की मात्रा जीरो पॉइंट आठ से अधिक और एक पॉइंट छः से कम है तो इसमें केवल दाल वाली फसल ही ना उगाई। अगर इसमें नमक की मात्रा एक पॉइंट छः से अधिक है तो इसमें नमक सहनशील फसलें जैसे जौ, ढैंचा, धान, तंबाकू, बरसीन, गन्ना, कपास इत्यादि ही उगाई। अगर इसमें नमक की मात्रा टू पॉइंट फाइव से अधिक है तो यह सभी फसलों के लिए हानिकारक है। पानी की जांच। अगर आप सरसों की बिजाई के लिए नहरी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो यह सभी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का अंकुरण सौ प्रतिशत तक हो जाता है। अगर आप ट्यूबवेल के पानी से फसलों की सिंचाई करते हैं तो आप इस ट्यूबवेल के पानी की जांच करवा लें। अगर ट्यूबवेल का पानी पीने में भी मीठा है तो इसमें पानी का पीपीएम ज़्यादा हो सकता है। अगर पानी का पीपीएम ज़्यादा हो जाता है तो इसमें बीज का अंकुरण सही तरीके से नहीं हो जाता, जो कि बीज के अंकुरण के समय यह एक समस्या बन जाती है। अगर पानी का पीपीएम एक हज़ार से कम है तो इसमें बीजों का अंकुरण लगभग सौ प्रतिशत तक हो जाता है और यह सभी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है, इसलिए हमें पानी की जांच करवानी चाहिए। भूमि। सरसों की खेती सभी प्रकार की मिट्टी में की जा सकती है। दोमट मिट्टी इसके लिए सब सर्वोत्तम मानी गई है, इसमें इसकी पैदावार सबसे अधिक होती है। जलवायु। सरसों की खेती के लिए जलवायु पंद्रह से पच्चीस डिग्री तापमान सर्वोत्तम माना गया है, इसमें इसकी फसल सबसे ज़्यादा होती है। फसल चक्र। फसल चक्र के अपनाने।
किसान भाइयों, indiantechnicalfarming चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है, जहां पर हम बात करेंगे सरसों की वैज्ञानिक खेती के बारे में। सरसों की बुआई से लेकर कटाई तक ए टू जेड जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। कितने टेम्परेचर पर सरसों की खेती की जाती है, कौन कौन सा टेक्निकल यूज करना है, कौन कौन सी खाद डालनी है, कौन कौन सा फंगिसाइड उपयोग में लाना है, कौन सा कीटनाशक उपयोग में लाना है, खरपतवार नाशक दवा कौन सी उपयोग में लानी है, सरसों के अंदर कितनी सिंचाई करनी चाहिए जिससे कि हमें एक बम्पर उत्पादन मिल सके या अच्छा उत्पादन मिल सके, सब कुछ ए टू जेड जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, तभी आपको एक अच्छी जानकारी ले पाएंगे। यदि अभी तक आपने indiantechnicalfarming चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं तापमान की। सरसों की खेती के लिए कितना तापमान या टेम्परेचर होना चाहिए? तो सरसों की खेती के लिए 25 से 30 डिग्री सेल्सियस तक तापमान होना चाहिए। सरसों की बुआई के लिए यह उपयुक्त तापमान माना जाता है। बात कर लेते हैं मिट्टी की कि कौन सी मिट्टी में सरसों की खेती की जाती है। तो सरसों की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी दोमट मिट्टी मानी जाती है। दोमट मिट्टी में आप सरसों की बुआई करेंगे तो यह सरसों के लिए सबसे अच्छी मिट्टी मानी गई है। बुआई का समय, बात करते हैं बुआई के समय की। सरसों की बुआई के लिए सही समय कौन सा है? पंद्रह सितंबर से लेकर बीस अक्टूबर तक आप इसकी बिजाई कर सकते हो। तो यह सरसों की बुआई के लिए सही और सटीक समय है। यदि आप इसकी देरी से बुआई करते हो, आप इसकी दस नवंबर तक बुआई कर सकते हो। देरी से बुआई करने पर इसका उत्पादन पर प्रभाव पड़ता है। इससे कीट व रोगों का प्रबंधन हो जाता है। इसमें बीमारियां बहुत। बीज, बात कर लेते हैं बीज दर की। प्रति एकड़ कितना बीज लेना चाहिए? एक से दो किलोग्राम बीज प्रति एकड़ तक लेना होगा। बीज की मात्रा उसकी वैरायटी और बीज व मिट्टी व समय पर निर्भर करता है। यदि आप रेतीली ज़मीन के अंदर लेट बुआई करते हैं तो ज़मीन के अंदर नमी कम है तो आप बीज की मात्रा डेढ़ से दो किलो तक ले सकते हो। यदि आप पीली सरसों की बिजाई करते हो तो आप डेढ़ के जी बीज तक इसकी बुआई कर सकते हो। किसान भाई हमेशा ध्यान रखें कि हमें सरसों की एक ऐसी हाइब्रिड किस्म का चयन करना है जो कि अपने क्षेत्र व एरिया के हिसाब से ज़्यादा उत्पादन देती हो। हाइब्रिड किस्म अच्छी तरीके से पककर तैयार हो जाती है। इसमें रोग लगने की समस्या बहुत कम देखने को मिलती है। कभी भी देसी किस्म का चयन न करें, कम देखने को मिलती है। इसीलिए खेत में फसल चक्र अपनाना बहुत ज़रूरी है।
खेत की तैयारी, बात कर लेते हैं खेत की तैयारी की कि किस तरीके से हम खेत की तैयारी अच्छी तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले खेत में आठ से दस ट्रॉली गोबर की खाद सड़ी हुई खेत में डाल दे। फिर आप गोबर की खाद को खेत में एक समान रूप से बिखेर दे। फिर आप एक दो बार अच्छी तरीके से खेत की एक दो बार जुताई कर दे, जिससे कि गोबर की खाद मिट्टी में अच्छी तरीके से मिल जाए। बीज उपचार, यदि आप किसान भाई बीज का उपचार नहीं करोगे तो उसमें फंगस व कीड़ों का अटैक देखने को मिल जाएगा, तो आप बीज का उपचार अवश्य करें। यहाँ पर बात करते हैं बीज के उपचार की, तो यहाँ पर आपको कार्बोनिज्म बारह परसेंट और मैनकोजम तिरसठ परसेंट, इसकी मात्रा ढाई ग्राम प्रति किलोग्राम के हिसाब से आप बीज का उपचार करें। उपचार करने के बाद आप इसको पेड़ की छाँव में सुखाएं। सुखाने के बाद बीज बिल्कुल तैयार हो जाता है। अब आप इसकी बुआई कर सकते हो। खाद, अगर आप रासायनिक खाद का इस्तेमाल करते हो तो सरसों की बुआई के अंदर कौन कौन सी खाद डालनी चाहिए? आप इसमें एक एकड़ के लिए लेना है एन पी के बारह बत्तीस सोलह पचास के जी, पोटास बीस से पच्चीस के जी, सल्फर दानेदार पाँच से दस के जी को अच्छी तरह से मिला लें। अगर आप डी ए पी का इस्तेमाल करते हैं तो एक एकड़ के लिए पचास के जी डी पी, पोटास बीस से पच्चीस के जी, सल्फर चार से आठ के जी को अच्छी तरीके से मिला लें। अगर आप सिंगल सुपर फास्फेट का यूज करते हैं तो सौ K G single super phosphate, potash बीस से पच्चीस के जी और सल्फर पाँच से दस के जी को अच्छी तरीके से मिला लें। यहाँ पर सल्फर आपको दानेदार सल्फर ही लेना है, जिसका अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। आप खाद व बीज की बुआई मशीन की सहायता से एक साथ कर सकते हो। बिजाई के समय लाइन से लाइन की दूरी तीस से पैंतीस सेंटीमीटर, पौधे से पौधे की दूरी पाँच से दस सेंटीमीटर व बीज की गहराई तीन से चार सेंटीमीटर ही रखें। बिजाई के समय बीज गिल्ली मिट्टी में ही डलना चाहिए, जिससे कि बीज का अंकुरण सौ प्रतिशत तक हो जाए। सरसों की बिजाई के तुरंत बाद पेंडामेलिथियान तीस परसेंट ई सी की छह सौ से सात सौ एम एल मात्रा को डेढ़ सौ से दो सौ लीटर साफ लीटर पानी में अच्छी तरीके से मिलाकर इसका खेत में स्प्रे कर दें। स्प्रे करते समय खेत में नमी की मात्रा होना बहुत ज़रूरी है, इससे खेत में खरपतवार नहीं उगेगी। पेंडामेलिथियान तीस परसेंट ई सी का उपयोग खेत में खरपतवार की रोकथाम के लिए किया जाता है। ये स्प्रे आप बिजाई के तुरंत बाद कर दें। स्प्रे करते समय खेत में नमी की मात्रा होना बहुत ज़रूरी है। बिजाई के तीस दिन बाद खेत की अच्छी तरीके से कसिए की सहायता से उसकी निराई व गुड़ाई कर दे, जिससे खरपतवारों का नियंत्रण हो जाए और ज़मीन व मिट्टी में वायु का संचार हो सके। अब हम बात करते हैं सिंचाई की।
कि सरसों की खेत की कितनी सिंचाई करना चाहिए। यह मिट्टी, बारिश व मौसम पर निर्भर करता है। अगर खेत की ज़मीन दोमट मिट्टी है तो दो सिंचाई में फ़सल पककर तैयार हो जाती है। अगर खेत की ज़मीन बिल्कुल ही रेतीली है तो चार से पाँच सिंचाई की ज़रूरत पड़ती है। सिंचाई कब करनी चाहिए? बिजाई के 30 से 45 दिन के बाद जब पौधे में फूल या कंडल बनने लगे तब आप इसकी सिंचाई कर दें। सिंचाई के समय पचास के जी यूरिया व दस किलो सागरिका को अच्छी तरीके से मिलाकर खेत में डालकर इसकी सिंचाई कर दें। आप खाद सिंचाई के बाद भी डाल सकते हो। दूसरी सिंचाई हमें पचहत्तर से अस्सी दिन के बाद ही करनी चाहिए। उस समय पौधे पर फूल आना शुरू हो जाता है व फुटाव भी शुरू हो जाता है। सिंचाई के समय आप 45 किलो यूरिया पर एकड़ के हिसाब से ही डालें। यूरिया डालकर आप इसकी सिंचाई कर दें। वह उर्वरक का उपयोग आप अपनी मिट्टी की जांच के अनुसार भी कर सकते हैं। किसान भाइयों, इसमें खेत में कीड़ों का अटैक शुरू हो जाता है। अगर आपको कीड़ों का अटैक दिखाई दे तो इमिडाक्लोप्रिड सत्रह पॉइंट आठ परसेंट असल का स्प्रे कर सकते हो। एक एम एल पर लीटर डालकर आप इसका स्प्रे कर दें। तीसरी सिंचाई आप पचानवे से सौ दिन के बाद करनी चाहिए। अगर ज़मीन रेतीली है तो आप सौ से एक सौ दस दिन के बाद चौथी सिंचाई भी शुरू कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं सरसों की खेती में कौन कौन से रोग लगते हैं। तो इसमें चेपा, एफिड व मोयला प्रमुख रोग है। इस तरह के रोग इसमें सबसे ज़्यादा लगते हैं। कीट व रोग के प्रबंधन के लिए हमेशा स्वस्थ एवं प्रमाणित बीजों का ही उपयोग करें। फसल चक्कर अपनाएँ। गर्मियों में एक से दो बार गहरी जुताई अवश्य करें। अगर आपको सरसों के खेत में कीटों का अटैक दिखाई दे तो आप थायोमेथैक्स पच्चीस परसेंट डब्ल्यू जी का भी छिड़काव कर सकते हो। आठ से दस ग्राम तक पंद्रह लीटर टंकी में डालकर इसका स्प्रे कर दे। सरसों की फ़सल में फंगस का अटैक सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। इसमें अल्टरनेरिया, डाउन मिल्ड्यू, सफ़ेद रोली आदि रोग प्रमुख है, जो कि सरसों की खेती में देखने को मिलता है। अगर आपको इस रोग से बचना है तो आपको प्रोपिनिब सत्तर परसेंट डब्ल्यू पी फॉर्म में जो आता है उसको लेना है। तीन ग्राम पर लीटर के हिसाब से इसका खेत में स्प्रे कर दे। यदि आप ये सरसों की फ़सल में स्प्रे करते हैं तो सरसों की फ़सल में फंगस जड़ से ख़त्म हो जाता है और फ़सल बिल्कुल स्वस्थ हो जाती है। इस तरीके से आप बुआई से लेकर कटाई तक सभी कार्य कर सकते हो। कटाई का समय, जिस समय सरसों की फलियां पीली पड़ने लगती है तो नब्बे से पचानवे परसेंट फलियां पककर तैयार हो जाती है। तो आप इस समय सरसों की फ़सल की कटाई शुरू कर सकते हैं। पाँच से दस दिन बाद आप इसकी कटाई शुरू कर दें, फिर आप सरसों का भंडारण कर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, कमेंट व indiantechnicalfarming को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।